नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak, मैं हूं रजत देवगन। शुरुआत करेंगे ग्लोबल संकेतों के साथ और भारतीय बाजारों का सेटअप कैसा रह सकता है, साथ ही साथ आज की बड़ी खबरें। तो अंतर्राष्ट्रीय क्यूज में सबसे बड़ा ट्रिगर जो मार्केट्स के पास आज है वो है कच्चा तेल। कल के सत्र में 9% धड़ाम हुआ, जी हाँ 9% टूटा है कल ब्रेंट और डब्ल्यूटीआई के भाव। उसका असर आज डेफिनेटली मार्केट्स पे देखने को मिलेगा, कुछ राहत मिली है। हालांकि चीन में लॉकडाउन है और उससे मांग घटने की संभावना ज़्यादा है। पर गुरुवार को 31 मार्च को इंपॉर्टेंट बैठक है ओपेक और नॉन ओपेक मेंबर्स की, और वो जो भी क्रूड पे, आउटपुट पर लेकर फैसला लेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। सेटअप के हिसाब से अभी कच्चा तेल लगभग 110 डॉलर पे कामकाज कर रहा है ब्रेंट, और डब्ल्यूटीआई 104 डॉलर प्रति बैरल पे कामकाज कर रहा है। आज भी नरमी देखने को मिल रही है। पिछले सत्र में अमेरिकन मार्केट्स में आप देखेंगे लोअर लेवल से बहुत स्मार्ट रिकवरी देखने को मिली थी। Dow Jones, S and P 500 तेजी के साथ बंद हुए, लेकिन एक्शन ज़्यादा तेज था नैस्डैक में, लगभग सवा एक परसेंट की तेजी बन गई और ऊपर से फुटसी, डैक्स और कैक्स थोड़ा मिक्स हो रहा था कामकाज। लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में ट्रिगर ये कि रूस और यूक्रेन के बीच में बातचीत जारी है, टर्की में हो रही है ये बातचीत। कल अमेरिका के Q four G D P figures आएंगे, एक और इंपॉर्टेंट ट्रिगर बनेगा गुरुवार को जब चाइना के पीएमआई फिगर्स आएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक डेटा हम ट्रैक कर रहे हैं। आज एशियाई बाजारों का मूड माहौल मिला जुला है। निके में हल्की तेजी, शंघाई में थोड़ी सी गिरावट, हैंगसेंग बिल्कुल फ्लैट है। ताइवान और कॉस्पी में हल्की खरीदारी के साथ हो रहा है कामकाज और सबसे तेज इस समय इशारा एसजीएक्स निफ्टी से ही मिल रहा है। एक अच्छी गैप अप ओपन ओपनिंग हो सकती है। इनफैक्ट 17,350, 17,400 की रेंज पे, और अगर ये रेंज टूटी तो उसके बाद तो अब आपको सिलसिलेवार तरीके से बताएंगे कि निफ्टी के कितने इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जो आज आपको ट्रैक करने हैं और ये आज की ओपनिंग कितनी मायने रखती है मार्केट के लिए। लेकिन संस्थागत निवेशक एफआईएस की 801 करोड़ रुपए की बिकवाली है, डीआईएस की 1161 करोड़ रुपए की प्रीवियस सेशन में खरीदारी है। तो एफआईएस नेट नेट बेचते चले जा रहे हैं। पिछले पिछले दो तीन दिनों का ट्रेडिंग सेशन का डेटा देखें तो निफ्टी आउटलुक में देखिए क्लोजिंग थी 17,222 की। आज जो खुलेंगे तो एक गैप अप के साथ उम्मीद है कि यहाँ पर देखने को मिल सकती है ओपनिंग। सात सत्रों से 17,000 के लेवल के ऊपर हम टिके हुए हैं और कल भी बिल्कुल 17,000 डॉट वहां तक पहुंचते हुए नजर आए थे, लेकिन उसके बाद आपने देखा क्या स्मार्टली पुल बैक बनता हुआ नजर आया। तो ये जो मार्च सीरीज है, इस वित्त वर्ष की आखिरी सीरीज, इसमें 17,000 का लेवल तो बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह कामकाज कर रहा है। बाधा क्या है, 17,350, 17,320 के ऊपर की क्लोजिंग ही नहीं दिखाई है। तो वो अगर लेवल क्रॉस हो गया, ये बीते बीते सात सत्रों से जो क्लोजिंग बेसिस पे क्रॉस नहीं हुआ है, एक बार हम 17,400 के ऊपर का चक्कर लगा चुके हैं वैसे, पर वो इंट्राडे था, और अगर आज गैप अप हो जाता है और उसके ऊपर 17,350 के ऊपर टिक जाते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है मार्केट के लिए। 17,350, 17,450, 17,400 क्रॉस हुआ तो उसके बाद समझ लीजिए कि डेरिवेटिव आंकड़े पलटते हुए नजर आएंगे, क्योंकि 17,400 के बाद लगभग 17,400 क्रॉस होने के बाद 83 लाख शेयर्स ऐसे हैं कॉल राइटर्स जहां पर फंसते हुए नजर आएंगे। कॉल राइटर्स यानी कि जो कॉल बेच कर बैठे हैं, मंदी कर रहे हैं मार्केट में, और अगर ये लेवल क्रॉस हो गया 17,400 तो ये 83 लाख शेयर्स एकदम से ये जो कॉल राइटर्स हैं बैकफुट पे हो जाएंगे और हम देखेंगे कि बाजार पे शॉर्ट कवरिंग और बढ़ती हुई नजर आई। ऐसी एक्सपेक्टेशन है कि सत्रह चार सौ के ऊपर नेक्स्ट टारगेट सत्रह छः सौ नब्बे का बैठता है, फिर सत्रह सात सौ सत्तर का। लेकिन कॉशियस रहिए, ये इस वित्त वर्ष की आखिरी वायदा एक्सपायरी है तो वोलेटिलिटी तगड़ी देखने को मिलेगी। ऑप्शंस के फ्रंट पे सत्रह दो सौ सत्रह हज़ार की पुट में अच्छी खासी राइटिंग है, लगभग इकतालीस से तिरपन लाख शेयर्स अभी सिस्टम में खड़े हैं। तो नीचे क्वेश्चन मिल रहा है सत्रह दो सौ, एक बेस का काम करेगा, उसके बाद सत्रह हज़ार। इसके अलावा ऊपर जैसे हमने बताया सत्रह तीन सौ, सत्रह चार सौ जो कि एक बाधा है और हम वहीं पर ही खुल रहे हैं। तो आज कॉल राइटर्स थोड़े से नर्वस ज़रूर होंगे और अल्टीमेट रेजिस्टेंस मार्केट के बाद सत्रह पाँच सौ है, ये लेवल गया तो उसके बाद तो definitely short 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 squeezing बनती हुई नजर आएगी, यानी कि मंदी सौदी तेज़ी कटेंगे। तो आज मूड माहौल देखते हुए सेटअप कैसा लग रहा है? Global positive, F I S negative हैं पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से और आज भी क्यों नेगेटिव, डी I S positive. इसके अलावा वायदा कारोबार से संकेत सत्रह तीन सौ, सत्रह चार सौ के ऊपर पॉजिटिव बन जाएंगे। सेंटीमेंट पॉजिटिव है और ट्रेंड जब तक सत्रह दो सौ के ऊपर रहते हैं तब तक पॉजिटिव रहेगा। स्टॉक्स इन न्यूज़, बड़ी खबरें। एस बी आई लाइफ पहला स्टॉक जो ट्रैक हो रहा है मार्केट में आज, क्योंकि कनाडा पेंशन फंड यहाँ पर हिस्सा बेच रहा है, अपना थोड़ा सा हिस्सा। 55.8 लाख शेयर्स की ब्लॉक डील होगी, 0.56% इक्विटी बेची जाएगी कनाडा पेंशन फंड द्वारा और 1039 से 1077 रुपीस प्रति शेयर के भाव पे ये डील होने जा रही है। तो ये ब्लॉक डील ट्रैक होगी एस बी आई लाइफ पे। H P C L, B P C L, I O C फिर से पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ा दिए हैं। अलग अलग शहरों का अलग अलग डेटा है, लेकिन दिल्ली में पेट्रोल और डीजल के जो दाम है वो 80 पैसे और 70 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी हुई रिस्पेक्टिवली, यानी दिल्ली में पेट्रोल की कीमत अब सौ रुपये प्रति लीटर के पार पहुंच चुकी है और 22 मार्च के बाद ये सातवीं बार पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। रुचि सोया कल एफपीओ पे तगड़ा रिस्पांस मिल गया, 3.6 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब होता हुआ नजर आया था, लेकिन सेबी का एक एक्शन है कि रिटेल निवेशकों को एफपीओ से बोली वापस लेने का उन्होंने एक मौका दिया है। एफपीओ से रिटेल निवेश को निवेशक 30 मार्च तक अपनी बोली जो है वापस ले सकते हैं। और मामला यह है कि कंपनी ने पतन, पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड के यूजर्स को एसएमएस भेजे, लेकिन ये एसएमएस जो हैं ये सेबी रेगुलेशंस के नियमों का पालन नहीं करते। तो ये एक जो एसएमएस गलत तरीके से भेजने का मामला सामने निकल के आया, उसके कारण रिटेल निवेशकों को एक ऑप्शन दी गई है कि आप एफपीओ से अपने बोली जो है वो विड्रॉ कर सकते हैं। 30 मार्च की डेडलाइन है उसकी। इसके अलावा टाटा पावर रुस्तमजी ग्रुप के साथ मिलकर ये कह रहे हैं कि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के चार्जिंग स्टेशंस बनाएंगे मुंबई में, अक्रॉस मुंबई यहाँ पर ये ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे। और दूसरी खबर भी है टाटा पावर पर, ये खबर बहुत अच्छी है कि ब्लैक रॉक और मुबादला इन्वेस्टमेंट जो हैं वो ग्रीन एनर्जी पावर, जो कि इनकी एक और कंपनी है जो ग्रीन एनर्जी पावर सेक्टर में कामकाज करती है, उसमें निवेश के इच्छुक हैं। तो अगर ये ब्लैक रॉक या फिर मुबादला इन्वेस्टमेंट का नाम जुड़ जाता है तो ये बहुत बड़ा एक टाटा पावर के लिए ट्रिगर बनता हुआ नजर आएगा। पावर ग्रिड 821 करोड़ रुपए निवेश प्लान को बोर्ड ने मंजूरी दे दी है, एक अच्छी खबर। और जी आर जी आर इंफ्रा पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से ये रेडार पर आ रहा है और आज भी खबर ये है कि एक हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए के दो प्रोजेक्ट्स के लिए एल वन बिडर है, यानी कि सबसे ऊंची बोली इन्हीं की है।
Aurobindo pharma Veritas health care का घरेलू फॉर्मेशन कारोबार जो है वो एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपए में खरीदने जा रहे हैं और ये जो डील है ये मई तक पूरी हो जाएगी, ऐसा कंपनी का कहना है। सुदर्शन केमिकल डिबेंचर्स के जरिए 200 करोड़ रुपए जुटाने के लिए बोर्ड से मंजूरी मिल गई है इनको। ब्रोकिंग हाउसेज रिपोर्ट्स में आज बहुत मिली जुली रिपोर्ट्स हैं, लेकिन हाँ पहली रिपोर्ट है क्रेडिट स्यूज पे, क्रेडिट स्यूज की वोल्टास पे, और वो ये कह रहे हैं कि न्यूट्रल रेटिंग उन्होंने बरकरार रखी है एक हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये के टारगेट के लिए, लेकिन वो वोल्टास से ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं हेवल्स को। वोल्टास पे उन्होंने F I twenty two, F I twenty three, F I twenty four का हर साल का अपना ई पी एस अनुमान जो है वो सात सात परसेंट घटा दिया है। तो ये कहीं ना कहीं वोल्टास पे अच्छी रिपोर्ट तो है नहीं। उनका ये कहना है कि हेवल्स ज़्यादा एक बेहतर प्ले है क्योंकि ये डाइवर्सिफाइड प्ले है हेवल्स वोल्टास के मुकाबले। क्रेडिट स्यूज की एक रिपोर्ट है भारती एयरटेल पे आउट परफॉर्म रेटिंग बरकरार रखी है, लक्ष्य दे रहे हैं 900 का। हाल फिलहाल में अच्छी खबरें हमने भारती एयरटेल पे आती देखी। बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज़ की इंडिया मार्ट पर रिपोर्ट है, अंडर परफॉर्म रेटिंग बरकरार रखी गई है, टारगेट दे रहे हैं तीन हज़ार दो सौ पचासी रुपये का और साफ तौर पे मार्जिन पिक्चर बिगड़ेगी ऐसा इनका कहना है। Bank of America securities Aurobindo pharma पर रिपोर्ट उनकी है, साफ तौर पे कह रहे हैं वैल्यू अनलॉकिंग का प्ले होगा। इनका जो इंजेक्टेबल कारोबार है अगर उसमें कोई भी डील होती है, अगर उसमें हिस्सा बिकता है तो वो एक बहुत बड़ा ट्रिगर ऑरबिंदो फार्मा के लिए बनेगा। हालांकि वो टारगेट 845 का दे रहे हैं with buy rating. C L S A Chola investment पे इनकी रिपोर्ट है, इनको डाउनग्रेड कर दिया है चोला इन्वेस्टमेंट को और बाय रेटिंग को घटाकर कर दिया है आउट परफॉर्म, और जो लक्ष्य है वो दे रहे हैं 825, जो कि मौजूदा स्तर से ऊपर का लक्ष्य ज़रूर है, लेकिन हाँ अच्छी रिपोर्ट है नहीं। और ऐसी मैक्स फाइनेंशियल पे भी सी एल एस ए ने बाय रेटिंग बरकरार रखी है, लेकिन लक्ष्य को घटा दिया है, 1030 का लक्ष्य दे रहे हैं। और आखिरी रिपोर्ट है क्रेडिट स्यूज की एस बी I card पे आउट परफॉर्म रेटिंग बरकरार रखी है, लक्ष्य है 1100 का। तो उम्मीद करते हैं कि आज आपकी ट्रेडिंग जर्नी प्रॉफिटेबल हो। अब आपसे 10 बजे जुड़ेंगे आज के दमदार सौदे में। तब तक के लिए नमस्कार। आप देखते रहें biz tak, हर बड़ी खबर बाजार की आपको biz tak पे दिखाई देगी। जुड़े रहें biz tak के साथ। नमस्कार।